हाल ही में आपने बिग बॉस के शो में देखा होगा, विक्की जैन की मदर आई थी, अंकिता लोखंडे की मदर इन लॉ। और जब ये शो में आई थी तो ये बहुत एविडेंट तौर पर दिख रहा था कि वो विक्की जैन को काफी ज्यादा सपोर्ट करती हुई नजर आ रही हैं। कुछ दिन पहले भी वो विक्की जैन और अंकिता लोखंडे से मिलने आई थी शो पे, लेकिन उस वक्त वो वर्चुअली उनसे बात कर रही थी, मतलब घर के अंदर उन्होंने कदम नहीं रखा था। इस बार वो घर के अंदर आई और अंकिता लोखंडे को बहुत जगह जगह उन्होंने टारगेट करना शुरू कर दिया कई बातों को लेकर। जब अंकिता लोखंडे से उनकी सास बात करती हैं तो कहती हैं कि तुमने एक बार विक्की जैन को यानी कि अपने पति को लात मारी थी और मेरे पति ने यानी अंकिता जैन की जो सास है, जो ससुर है, जो अंकिता जैन की सास के पति है, उन्होंने अंकिता जैन की मदर को फोन किया और कहा कि क्या तुम अपने पति को भी ऐसे ही लात मारती थी। इस तरीके की कई बातें की। और जब काउंटर में अंकिता लोखंडे ने कहा कि विक्की जैन उनकी बात नहीं सुनता और बहुत मौकों पर वो दूसरे लोगों से, दूसरी लड़कियों से, मनारा से और दूसरे कंटेस्टेंट से बात करता है, लेकिन अंकिता जैन को टाइम नहीं देता, तो इस पर उन्होंने कहा कि तुम विक्की के साथ बहुत मौकों पर गाली गलौज करती हो, उल्टे सीधा उसे बोलती हो। तो वो कई मौकों पर ऐसा दिख रहा था कि अंकिता लोखंडे को कसूरवार बता रही थी और विक्की जैन को कई जगहों पर वो डिफेंड करती हुई नजर आई। अब जब वो शो से बाहर आई हैं तो उनके जो इंटेंशंस थे वो काफी ज्यादा क्लियर हो गए जब उन्होंने मीडिया से आके बात की और एक ऐसा खुलासा किया जिसके बारे में लोग जान के काफी ज्यादा शॉक्ड हो गए। उन्होंने कहा, क्योंकि इससे पहले ये बात कोई जानता नहीं था, उन्होंने कहा कि जब विक्की जैन और अंकिता लोखंडे ने शादी की थी तो इन्होंने आपसी सहमति से ये शादी की थी। परिवार जो विक्की जैन का परिवार है वो इस शादी के खिलाफ था, वो नहीं चाहते थे कि ये शादी हो। और ये बात काफी ज्यादा लोगों को परेशान करने वाली है क्योंकि जो फैंस है वो अब तक यही समझते थे कि जो अंकिता लोखंडे के परिवार वाले हैं वो और विक्की जैन जो है उनके परिवार वाले दोनों की आपसी सहमति से शादी हुई होगी, लेकिन उन्होंने जो ये बात बोली है इस बात के बारे में शायद ही कोई पहले जानता हो। अब बाहर तो जो लोग बातें कर रहे हैं वो तो कर ही रहे, लेकिन शो के अंदर से भी एक प्रोमो सामने आया है जिसमें इस बार वीकेंड के बार में करण जौहर विक्की जैन को टारगेट करते हुए नजर आ रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि आपकी मदर ने यानी कि विक्की जैन की मदर ने अंकिता लोखंडे को जो बातें कही वो नहीं कहनी चाहिए थी और आपको स्टैंड लेना चाहिए था। बहरहाल आप जो ये कपल है ये एक स्टार कपल है और इस स्टार कपल के बारे में अब जो चीजें निकलकर सामने आ रही हैं, जो बातें निकलकर सामने आ रही हैं, वो इनकी इमेज को कहीं ना कहीं उस पर डेंट लगा रहा है। अभी कुछ दिन पहले आपने देखा होगा कि मुनव्वर फारूकी की पर्सनल लाइफ को लेकर भी काफी चीजें आयशा खान ने उठाई थी और ऐसी-ऐसी पर्सनल चीजें शो में उन्होंने बोल दी थी जो जिसके बारे में शायद पहले कोई नहीं जानता था। आ, उन्होंने कहा था कि आयशा खान और नाजिला नाम की एक लड़की है, दोनों के साथ रिलेशनशिप में रहते हुए मुनव्वर किसी तीसरी लड़की को, जो कि एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है, उनको मैरिज के लिए प्रपोजल भेज रहे थे। तो इस तरीके की इमेज दोनों की ही खराब हो रही है। अगर आप देखें तो इस वक्त बिग बॉस के दोनों ही स्ट्रॉन्ग कंटेंडर हैं, अंकिता लोखंडे और मुनव्वर फारूकी, और दोनों की ही इमेज को काफी बड़ा डेंट लगता हुआ दिख रहा है। अगर इन दोनों की इमेज शो के अगले कुछ और दिनों तक खराब होती रही तो you never know, हो सकता है कि शो में जो ट्रॉफी का हकदार है वो कोई और बन जाए।